नमस्कार दोस्तों, क्या हाल है। आज तारीख 24 अगस्त 2024, दिन शनिवार और हिंदी तिथि पंचमी है। और आइए बात करते हैं आज के मुख्य समाचार में देश और विदेश से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के बारे में। लेकिन आप नए हैं तो आप हमारे चैनल Aaj Ka Mudda को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने युद्धग्रस्त यूक्रेन का दौरा किया। Pmmodi के यूक्रेन यात्रा के दौरान उनकी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। यूक्रेन में भारत विरोधी भावनाओं को देखते हुए एसपीजी कमांडो ने मोदी की सुरक्षा में कोई कसर नहीं छोड़ी। प्रधानमंत्री मोदी जब यूक्रेन की राजधानी कीव में महात्मा गांधी की प्रतिमा पर श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे थे, तब एसपीजी कमांडो ने बुलेट प्रूफ शील्ड का इस्तेमाल किया। ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि यूक्रेन में कुछ लोगों द्वारा भारत के रूस के साथ नजदीकी को लेकर विरोध जताया जा रहा था। बम्बई हाई कोर्ट के फैसले को देखते हुए राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख शरद पवार ने विपक्षी गठबंधन महाविकास आघाड़ी की महाराष्ट्र बंद को वापस लेने की अपील की है। बदलापुर मामले को लेकर शनिवार 24 अगस्त के एमवीए ने बंद का आह्वान किया है। शरद पवार ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर एक पोस्ट करते हुए कहा कि बंद का आह्वान संविधान में निहित मौलिक अधिकारों का प्रयोग करते हुए किया गया था, लेकिन हाईकोर्ट का भी सम्मान किया जाना चाहिए। ऐसे में उन्होंने बंद वापस लेने की अपील की है। उत्तर प्रदेश की बदली सियासत के बाद सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव की लोकप्रियता में तेजी से बढ़ोतरी हुई है। इस सर्वे के मुताबिक विपक्ष के नेता के तौर पर राहुल गांधी पहली पसंद है, दूसरे नंबर पर अखिलेश यादव है, तीसरे नंबर पर पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी है, चौथे नंबर पर अरविंद केजरीवाल और पांचवें नंबर पर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे हैं। राहुल गांधी पर मानहानि के आरोप में चल रहे मुकदमे में सुनवाई 5 सितंबर को होगी। विशेष मजिस्ट्रेट शुभम वर्मा के न्यायालय में शुक्रवार को परिवादी बीजेपी नेता गवाही देने नहीं आए। आरोप है कि राहुल गांधी ने 2018 में अमित शाह को हत्यारा कहा था। इस मामले में राहुल गांधी पर मुकदमा चल रहा है। अब परिवादी को साक्ष्य के लिए तलब किया गया है। गुजरात विधानसभा के मानसून सत्र के आखिरी दिन कांग्रेस की तरफ से राज्य में जाति आधारित गणना की मांग करते हुए एक प्रस्ताव पेश किया। कांग्रेस ने कहा, इससे वंचित जातियों की पहचान से नीति बनाने और संसाधनों के विवेकपूर्ण आवंटन में मदद मिलेगी। हालांकि बीजेपी सरकार की तरफ से प्रस्ताव खारिज कर दिया गया। डॉट सत्तारूढ़ दल ने दावा किया कि पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने जाति जनगणना के विचार को खारिज कर दिया था और कहा था कि इससे समाज में भेदभाव पैदा होगा।
अपनी तीखी बयानबाजी को लेकर सुर्खियों में रहने वाले महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना प्रमुख राज ठाकरे ने महाराष्ट्र की कानून व्यवस्था पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र में कानून का डर नहीं है और मैं इस बात के लिए पुलिस को जिम्मेदार नहीं मानता। उन्होंने दावा किया कि अगर जनता 48 घंटे दे तो पूरा महाराष्ट्र साफ करके दिखा देंगे। आपको लगता होगा राज ठाकरे कुछ भी बोल रहे हैं, पर ऐसा नहीं है। मैं ये बहुत गंभीर होकर आपको बोल रहा हूँ। एक बार राज ठाकरे के हाथ में महाराष्ट्र की सत्ता दो, सरकार कैसे चलाई जाती है मैं दिखाता हूँ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शनिवार को कांग्रेस व नेशनल कॉन्फ्रेंस पर जमकर निशाना साधा। सीएम योगी ने जम्मू कश्मीर में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर बातचीत की। इस दौरान उन्होंने लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी से भी सवाल पूछे। सीएम योगी ने कहा, भारत के मुकुट जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 और 35 ए के साथ ही भाजपा ने जम्मू कश्मीर में विधानसभा के लिए अपनी ओर से प्रयास शुरू किए थे। अब चुनाव की तारीख घोषित हो चुकी है। यह चुनाव जम्मू कश्मीर के लोगों और लोकतंत्र में आस्था रखने वाले लोगों के लिए है। 24 अगस्त को चौथे शनिवार और 25 अगस्त को रविवार की वजह से पूरे देश के बैंक बंद रहेंगे। वहीं सोमवार को कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर कई शहर के बैंक बंद रहेंगे। अगर आप भी सोमवार को बैंक जाने का सोच रहे हैं तो आपको एक बार बैंक हॉलिडे लिस्ट चेक कर लेना चाहिए। बता दें कि भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई द्वारा बैंक हॉलिडे लिस्ट जारी किया जाता है। राजकुमार राव और श्रद्धा कपूर की फिल्म स्त्री दो बॉक्स ऑफिस पर कामयाबी का नया इतिहास लिख रही है। 15 अगस्त को रिलीज हुई फिल्म 9 दिनों में 327 करोड़ का नेट कलेक्शन कर चुकी है। शुक्रवार के कलेक्शन के बाद स्त्री दो हिंदी सिनेमा की ग्यारहवीं सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है। यह पक्का है कि शनिवार को फिल्म टॉप 10 लिस्ट में दाखिल हो जाएगी। दसवें स्थान पर फिलहाल सलमान खान की टाइगर जिंदा है मौजूद है। टीम इंडिया के गब्बर यानी कि शिखर धवन ने शनिवार सुबह अपने एक फैसले से सभी को चौंका दिया। 38 साल के शिखर धवन ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर कर फैंस को अपने फैसले के बारे में बताया। उन्होंने इंटरनेशनल और घरेलू क्रिकेट को अलविदा कह दिया। इस दौरान उन्होंने फैंस का शुक्रिया अदा किया। 42 नंबर की जर्सी पहनकर मैदान पर उतरने वाले धवन अब अपनी लाइफ की नई पारी की शुरुआत करेंगे। धवन ने 20 अक्टूबर 2010 को इंटरनेशनल डेब्यू किया था। शिखर धवन ने 34 टेस्ट की अट्ठावन पारियों में 2315 रन बनाए हैं और वनडे में धवन के नाम 6793 और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक हज़ार सात सौ उनसठ रन बनाए हैं।